गोदी मीडिया चाहे जितना मर्जी मोदी जी का जाप करे, गुणगान करे, लेकिन हकीकत मोदी जी को भी पता है कि हकीकत यह है कि बीजेपी की हालत खस्ता है। अब देखिए, गोदी मीडिया और बीजेपी अभी प्रचार कर रही है और प्रचार के लिए जा रही है मोदी जी के नाम पर। मतलब मोदी जी को अब किसी नेता के ऊपर विश्वास नहीं कि कोई नेता के अंदर इतना दम बचा हो कि अपने नाम पर वो बीजेपी को जीत दिला सके। और इसीलिए मोदी जी अपना डंका पीटने के लिए, डंका बजाने के लिए खुद ही अपने चेहरे के साथ में मैदान में उतर गए हैं। देखिए जरा, ये इस तरह के मिनी ट्रक, छोटे रथ जो है वो बनाए गए हैं। एमपी के मन में मोदी, ये फोटो यहां पर लिखा है एमपी के मन में मोदी। और यहां पर जो फोटो है उन फोटो में भी मोदी का फोटो सबसे बड़ा है। प्रदेश के मुख्यमंत्री, भाजपा की 18 साल की सरकार, 15 साल के मुख्यमंत्री, वो भी दरकिनार कर दिए गए हैं। सवाल यह है कि गोदी मीडिया भी अगर इसी तरह से बीजेपी की हार होती है तो 3 दिसंबर को जब गिनती होगी, रिजल्ट आएगा, उस दिन मोदी की फोटो लगाएगी या जेपी नड्डा की फोटो लगेगी कि जेपी नड्डा के सिर पर हार चली गई है। समझिए जरा इस बात को। अब देखिए, इसी तरह से जो अलग-अलग प्रचार के फोटो और भी लगे हैं, ये देखिए आप, ये बड़ा फोटो जो लगाए जाते हैं रोड के किनारे, जो बड़े बैनर लगाए जाते हैं, उनमें भी मोदी का ही फोटो है। आपको 18 साल की सरकार और 15 साल के मुख्यमंत्री आपको ढूंढना पड़ेगा कि वो कहां पर है। यहां पर मोदी का फोटो है, बना भव्य महालोक महा, महालोक दरबार, और फिर इस बार भाजपा सरकार। हालांकि वो बात अलग है कि मूर्तियां आपको मालूम है, अब क्या कहें उसमें, लेकिन यहां पर नड्डा जी की फोटो बड़ी है, यहां पर मोदी जी की फोटो बड़ी है, और 18 साल की सरकार लाइन में खड़ी है। 18 साल के सरकार के 15 साल के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान, वो भी लाइनों में खड़े हुए, वो भी उनके पीछे हैं। तो भाजपा ने यह तय कर लिया है, भाजपा जा रही है किसके नाम पर? मोदी जी के नाम पर। यह गजब खेल है साहब। भाजपा जो है वो अब इस तरह से मोदी जी के नाम पर चल रही है, और यही मोदी जी का नाम जो है वो 3 तारीख तक बचे भी गा या वहां पर नड्डा जी आ जाएंगे। अब दूसरी तरफ देखिए, एक तरफ जो है वो ये चेहरा है, ये तस्वीर है, ये राजनीति है, और दूसरी तरफ जो है वो ये चेहरा है और बीजेपी कांग्रेस की ये राजनीति है। कमलनाथ का ही फोटो सब कुछ है, यहां पर मोदी ही सब कुछ है, और यहां पर कांग्रेस के अंदर कमलनाथ ही सब कुछ है। तो अब पिक्चर जो है वो किसकी ज्यादा क्लियर है? मोदी जी को तो मुख्यमंत्री बनना नहीं है, अब मोदी जी किसी न किसी को तो मुख्यमंत्री बनाएंगे। शिवराज मुख्यमंत्री बने हुए हैं, पिछले 9 साल से मोदी प्रधानमंत्री हैं। अगर शिवराज अच्छा काम नहीं कर रहे थे तो उनको हटाया क्यों नहीं?
और अगर अच्छा काम कर रहे थे तो उनको क्रेडिट क्यों नहीं दे रहे हैं? उल्टा यह हो रहा है कि शिवराज सिंह चौहान अपनी जिस योजना को लेकर के ढोल पीटते हैं, जिस योजना को लेकर के दावा करते हैं, उस योजना का जिक्र भी, लाडली बहना योजना का जिक्र भी नरेंद्र मोदी नहीं करते हैं। दूसरी एक बात और देखिए, मध्य प्रदेश के अंदर कमलनाथ और दिग्विजय सिंह, एक तरफ बीजेपी की राजनीति है जिसमें हर कोई अब जो है उसको दिखाया जा रहा है कि भाई ये हाशिए पर डाल दिए गए हैं, और दूसरी तरफ जो है वो कमलनाथ और दिग्विजय सिंह, बीजेपी की एक ही आस थी, अगर इनके अंदर कुछ फूट पड़ जाए, कुछ जो है वो तहस नहस चीजें हो जाए तो हमारी दाल गल जाएगी। लेकिन एक आगे वीडियो आपको दिखाता हूं किस तरह से शानदार तरीके से एक ऐसा मैटर जो कि उलझ गया था लेकिन उसको सुलझा दिया, और वो भी मंच पर बैठे बैठे सबके सामने कुर्ता फाड़ने का बयान, और कुर्ता फाड़ने का बयान किस तरह से कमलनाथ और दिग्विजय सिंह ने दोनों ने बैठे बैठे स्टेज के ऊपर सबके सामने, पत्रकारों के सामने और हंसी खुशी के माहौल में उसको नौ दो ग्यारह कर दिया। और दूसरी तरफ बीजेपी जो है उसमें कसमकस हो रहा। जरा ये शिवराज सिंह चौहान का पहले बयान सुनिए। इस योजना को लेकर के शिवराज सिंह चौहान पूरा एडी चोटी का जोर लगा रहे हैं और मोदी जी इसी का नाम नहीं लेते हैं। सुनिए।
नहीं, सुनो बहनों, पूरी दुनिया सुन ले भैया। भाइयों, तुम नाराज तो नहीं हो? अरे नाराज तो नहीं हो? अब मैंने बढ़ा के हजार से कर दिया साढ़े बारह सौ रुपया। इस बार पता लग गया था कि दस के पहले आचार संहिता लग रही, मैंने चार को ही डाल दिया। और अगली बार भी चुनाव में वैसे नहीं डाल डाल पाऊंगा, क्योंकि आचार संहिता लगती ना, कांग्रेसी तो रोते ही रहते हैं कि क्या कर रहा है, ये क्या कर रहा है, शिकायत करते रहते हैं, तो चुपचाप डाल दूंगा, चिंता मत करना पड़ता। और साढ़े।
तो ये शिवराज सिंह चौहान, अब हालांकि इसमें खैर जो है वो चुनाव आयोग को देखना चाहिए कि कितना आचार संहिता का उल्लंघन है या नहीं है, चुनाव आयोग को देखना चाहिए। शिवराज सिंह चौहान एक लाडली बहना योजना को लेकर के बड़ा जो है वो कॉन्फिडेंट नजर आते हैं कि भाई इस बार तो लाडली बहना योजना के नाम पर महिलाएं उनको जबरदस्त वोट देंगी। लेकिन महिलाओं को भी कंफ्यूज कर दिया है, महिलाओं को कंफ्यूज कर दिया है कि वो मोदी जी की माने कि शिवराज की माने। मोदी जी की माने तो मोदी जी शिवराज का नाम ही नहीं लेते हैं, और शिवराज अपना नाम इतना लेते हैं, शिवराज कहते हैं कि भाई लाडली बहना योजना मामा ने चलाई, मामा की वजह से ही जो है लाडली बहनों को पैसा मिल रहा है। तो अब बहना क्या करें, बहना जो है माना मामा की माने या मोदी की माने, वहां पर फंस गई है। और सवाल यह है कि इतनी बड़ी योजना जिसको लेकर के दम्भ लगातार जो है शिवराज सिंह चौहान दिखा रहे हैं, उसी योजना को जो है वो मोदी जी स्वीकार नहीं कर पा रहे हैं। तो मोदी जी को कितना भाजपा के अंदर और दूसरे नेता स्वीकार कर रहे होंगे, इस बात को जरा समझिए। शिवराज सिंह चौहान की योजना का अगर मोदी जी नाम नहीं लेते हैं तो आप सोचिए कि अंदर खाने शिवराज सिंह चौहान मोदी का कितना नाम लेते होंगे।
अब एक चीज मैं आपको और दिखाता हूं जिसका मैं जिक्र कर रहा था, ये देखिए, ये बड़ा दिलचस्प है, बहुत दिलचस्प है। ये एक वीडियो है और एक जो है वो बयान आया कमलनाथ का, और वो बयान भी किसी ने जो है वो रिकॉर्ड कर लिया ऑफ the camera जो है वो मीटिंग चल रही थी और उस मीटिंग के अंदर जो है समझाने का काम चल रहा था, नेता कार्यकर्ताओं से बात कर रहे थे कमलनाथ और कह रहे थे कि भाई दिग्विजय सिंह आपका काम नहीं करता तो दिग्विजय सिंह के कुर्ते फाड़ दो। ये बयान उन्होंने दे दिया और उसके बाद वो बयान पर हंगामा मचना शुरू हो गया। अब जब ये जो है घोषणा पत्र लॉन्च होना था तब दोनों नेताओं को तो एक साथ आना ही पड़ा और एक साथ मीडिया भी वहां पर सामने थी। तो इसी बयान को लेकर के किस तरह से जो है चुटकी ली और दोनों ने आपस में हंसी खुशी के माहौल में कैसे इस बयान को जो है वो निकाल दिया, जरा समझिए। और ऐसी राजनीति और ऐसी चुटकी जो है वो आज के टाइम पर देखने को नहीं मिलती। पहले देखिए दिग्विजय सिंह और कमलनाथ का बयान मैं आपको सुना देता हूं, फिर वीडियो सुनेंगे। कमलनाथ, दिग्विजय सिंह ने कहा कि कमलनाथ जी से मेरे पारिवारिक रिश्ता 1980 से है। हमारे बीच में कई बार कई मुद्दों पर मतभेद रहे हैं। दो मित्रों में मतभेद होना स्वाभाविक है, लेकिन मनभेद नहीं रहे। एमपी कांग्रेस के घोषणा पत्र के समय मेरे और कमलनाथ जी के बीच में मजाकिया संवाद अवश्य मजा लीजिए। अब देखिए राजनीति किस तरह की होती है। दोनों एक दूसरे की टांग खींच रहे, दोनों एक दूसरे को जो है वो वाहवाही भी दे रहे हैं और यही वीडियो दिग्विजय सिंह ने खुद शेयर किया है। कमलनाथ लिखते हैं कि शिवराज जी कांग्रेस में इतना लोकतंत्र है कि हम आपस में हंसी मजाक कर लेते हैं, आपको हमारी फिक्र करने की जरूरत नहीं है, लेकिन आपकी पार्टी में तो हाल यह है कि आपका कोई नाम लेवा भी नहीं है। जो मैंने बताया, फोटो भी नहीं है, नाम भी नहीं है। आपने ऐसे कौन से कर्म किए हैं कि आपकी पार्टी को आपका, आपको मुख्यमंत्री के रूप में पेश करने में शर्म आ रही है। जरा सावधानी से काम लीजिए। दिल्ली वाला इंजन भोपाल वाले इंजन को पटरी से उतारने के लिए कमर कस चुका है। जैसे आपने स्मार्ट पार्क में बिना पटरी वाला मेट्रो का डिब्बा रखा है, भोपाल के इंजन का भी वही हाल होने वाला है, जो सफर के नहीं नुमाइश के काम आएगा। ये कमलनाथ ने कहा है। तो ये इस तरह से जो है वो अब आरोप प्रत्यारोप चल रहे हैं। अब जरा बयान सुनिए, बड़ा मजेदार है, सुनिए और समझिए भी साथ साथ।
आपने कहा था कि अगर आपकी बात ना माने तो आप भी उनके कपड़े फाड़िए।
एक एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट।
एक मिनट।
भैया ए फॉर्म और बी फॉर्म पर दस्तखत किसके होते हैं? पीसीसी प्रेसिडेंट के। तो कपड़े किसके फटने चाहिए बताओ?
अच्छा, मेरा और दिग्विजय सिंह का संबंध राजनीतिक नहीं है, हँसी मजाक का है, प्यार का है। दिग्विजय सुनते रहो। और मैंने बहुत पहले इनको एक पावर ऑफ अटॉर्नी दी थी अपनी। वो पावर ऑफ अटॉर्नी थी कि कमलनाथ के लिए आप पूरी गालियाँ खाइए, ठीक है। तो ये पावर ऑफ अटॉर्नी आज के दिन भी वैलिड है, ये मैं कहना चाहता हूं।
लेकिन लेकिन ये भी सुन लीजिए, गलती कौन कर रहा है ये पता होना चाहिए।
देखिए, गलती हो या नहीं हो, गाली खानी है। तो मैं, मेरा संबंध इनसे बहुत पुराना है। जैसे मैंने कहा, राजनीतिक संबंध नहीं है, हमारा पारिवारिक संबंध है। तो ये बीजेपी अपनी चला दे।
कि भैया एक मिनट, तो बातम जी कह रहे हैं कि भाई शंकर का जी का काम यही है कि विष पीने का, तो पिएँगे।
इन्होंने बहुत सारे कड़वे घूंट मेरे लिए पिए हैं, आगे भी पीने पड़ेंगे, ये मत सोचना। तो आप सबका आज के दिन बहुत बहुत।
तो ये संवाद हुआ, गजब का संवाद हुआ। किस तरह से जो है वो एक ऐसा बयान जिसको लेकर के आपस में अगर और खींचतान बढ़ती तो ना जाने कौन कौन से गड़े मुर्दे कहां कहां के उखाड़े जाते और कहां कहां से कौन कौन सा बयान किसका किसके किस तरफ जो है वो IT cell में चलता और किसके जो है वो गुटबाजी के नेता इधर होते या उधर होते। लेकिन मैं आपको बताता हूं, कमलनाथ और दिग्विजय सिंह की जो तस्वीर है, इस तस्वीर के अंदर जो इस बार, इस बार चुनाव के अंदर जो बड़ा काम कर रहे हैं वो दिग्विजय सिंह है। और दिग्विजय सिंह का करीब करीब तीन महीने पहले जो है मैंने एक आपको बयान सुनाया था। दिग्विजय सिंह का एक बयान लीक हुआ था और दिग्विजय सिंह का वो बयान था ऑफ the record जो है वो ऐसी कार्यकर्ताओं से, नेताओं से बात कर रहे थे। दिग्विजय सिंह ने कहा कि भाई आपको कमलनाथ का आदमी बनकर के काम करना है या दिग्विजय सिंह का आदमी बनकर के काम करना है तो मेरे पास फिर मत आना, कांग्रेस का आदमी बनकर के काम करना है तो यहां आ जाना, कमलनाथ और दिग्विजय सिंह का आदमी बनना हो तो अपना बाहर रहना। तो और इसी तरह से अभी चार पांच रोज पहले भी जो है उनका एक बयान सामने आया, वो कुछ नाराज जो है वो पार्टी के नेता जिनकी टिकट कट गई थी वो पहुंचे कमलनाथ की कोठी पर और कमलनाथ ने फिर से वहीं पर वही बात कही कि भाई आप किसके आदमी हो, आप ये बताओ। अब कांग्रेस के आदमी हो तो कांग्रेस का झंडा, कांग्रेस का निशान जिसके पास में है उसका समर्थन करो, और अगर कांग्रेस के निशान वाले आदमी का समर्थन आप नहीं कर रहे हो तो फिर आप कांग्रेस के आदमी नहीं हो। तो दिग्विजय सिंह वो नेता है जो कितनी चतुराई के साथ में और कितनी सफाई के साथ में और सादगी के साथ में कड़ी से कड़ी बात कह जाते हैं।
और दिग्विजय सिंह के बारे में ये बात तो पॉपुलर है ही कि भाई वो पूरे मध्य प्रदेश में कहीं किसी कोने में चले जाएं, कहीं से भी किसी कार्यकर्ता को नाम लेकर के उठा देते हैं, ये बात तो अलग है। लेकिन मजेदार बात यह हुई कि बीजेपी ने दिग्विजय सिंह के नाम का इस्तीफे का जो है वो एक पर्ची उड़ा दी। ये आरोप जो है बीजेपी के ऊपर लगता है। ये देखिए इस्तीफे की पर्ची है। और दिग्विजय सिंह का, दिग्विजय सिंह का मुझे हंसी इसलिए आ रही है क्योंकि और कोई काम होता तो शायद उस पर लोग शायद यकीन कर पाते कि दिग्विजय सिंह जो है वो ये बयान दे दिया, वो बयान दे दिया। बयान उनके जो है वो कई बार ऐसे रहे कि बैकफायर कर गए और दिग्विजय सिंह को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा, कांग्रेस को भी भारी नुकसान उठाना पड़ा। बयान उनके ऐसे जरूर रहे हैं, लेकिन दिग्विजय सिंह कांग्रेस से इस्तीफा दे करके चले जाएं ये बात अलग है, और ये बात जो है वो तले उतरने वाली बात नहीं, गले के तले जो है वो ये बात उतर जाए ये नहीं है। और दिग्विजय सिंह ने इसी लेटर को जो है, जो ये फर्जी लेटर है, इस फर्जी लेटर को ट्वीट करते हुए कहा कि बीजेपी झूठ बोलने में माहिर है। मैंने 1971 में कांग्रेस की सदस्यता ली थी, पद के लिए नहीं बल्कि विचारधारा से प्रभावित होकर के जुड़ा था और जीवन के आखिरी सांस तक कांग्रेस में रहूंगा। इस झूठ की मैं पुलिस में शिकायत करूंगा। देखिए, कम से कम झूठ ऐसा बोला जाए जो लोगों के गले उतर जाए या लोगों को ये लगे कि हाँ भाई चलो ठीक है ये बात हो गई होगी। दिग्विजय सिंह का अगर इस्तीफा होता है, मान लीजिए, मैं एक मिनट के लिए बता रहा हूं आपको, दिग्विजय सिंह का अगर इस्तीफा होता है तो यह मान करके चलिए कि वो दिग्विजय सिंह का इस्तीफा नहीं होगा बल्कि कांग्रेस जो है चुनाव से पहले ही हार जाएगी, ये मान करके चलिए। तो ऐसे में इतनी बड़ी चीज जो है बोल देना, उसको तो शायद कोई मध्य प्रदेश का सातवीं आठवीं क्लास का जो बच्चा होगा, जिसको थोड़ा बहुत भी राजनीति का ज्ञान होगा, वो भी इस बात को कह देगा कि दिग्विजय सिंह कांग्रेस से क्यों जाएंगे, वो इस्तीफा क्यों देंगे। तो खैर ऐसी बातें चलती है। अब इसके बाद में देखिए कांग्रेस की जो रणनीति है वो बड़ी इस बार जो है वो अलग सी दिखाई दे रही है। कांग्रेस जो है वो एक तरफ मल्लिकार्जुन खड़गे ऊपर है और मल्लिकार्जुन खड़गे को अध्यक्ष बने हुए आज एक साल हो गया। आज ही के दिन मल्लिकार्जुन खड़गे अध्यक्ष बने थे और एक साल के अंदर मल्लिकार्जुन खड़गे ने अपने आप को किस तरह से स्थापित किया ये किसी को बताने की जरूरत नहीं है। और मल्लिकार्जुन खड़गे को लेकर के लोगों के मन में जो भी रहा हो, लेकिन उन्होंने बता दिया मल्लिकार्जुन खड़गे ने कि वो रबर स्टैंप तो नहीं है। राहुल गांधी खुद उनको पानी की बोतल खोल करके पानी पिलाते हैं और कई सारे मौकों पर राहुल पीछे और वो आगे मिलते हैं। तो एक तरफ जो है मल्लिकार्जुन खड़गे हैं और दूसरी तरफ जो है वो ये कल कांग्रेस की तरफ से फोटो जारी किया गया, अक्का अन्ना, अक्का प्रियंका गांधी और अन्ना जो है वो राहुल गांधी। तेलंगाना के अंदर कल दोनों थे और वहां पर ये फोटो जो है वो जारी किया गया है। अक्का मतलब होता है बड़ी बहन और अन्ना मतलब बड़ा भाई। तो बड़ी बहन और बड़ा भाई के रूप में जो है वो अक्का और अन्ना जो है एक फोटो इस तरह से जबरदस्त ये सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। तो कांग्रेस इस बार अलग-अलग तरीके से जो है वो खांचे बना करके और अलग अलग काम सबको दे करके तब जो है वो चुनाव को लड़ रही है। ऊपर जो है वो मल्लिकार्जुन खड़गे हैं, फिर राहुल गांधी और प्रियंका गांधी हैं। प्रियंका गांधी के भी कई रैलियां हो चुकी हैं, राहुल गांधी की भी रैली हो चुकी है मध्य प्रदेश में। और नीचे जो है जो भी चेहरा है प्रदेश के अंदर, चाहे छत्तीसगढ़ में भूपेश बघेल हो, राजस्थान में अशोक गहलोत हो, मध्य प्रदेश में कमलनाथ हो, फुल फ्लैश जो है उनको पावर दे करके उन्हीं का चेहरा इकलौता। ये यहाँ पर कांग्रेस के गारंटी वचन है कि भाई इतना इतना रुपए देंगे। उसमें यहाँ पर कांग्रेस का एक छोटा सा सिंबल है और जिस तरह से दिख रहा है फोटो के अंदर, अगर कोई नॉर्मल व्यक्ति देखेगा तो वो लगेगा कि पार्टी इसी की है, मतलब कहीं पर कोई शक शुबा ना रहे। और इस तरह की खबरों की तो अब क्या ही बात करें। एक नेता है, ये कल की ही खबर है, विंध में बीजेपी में शामिल होने के दो महीने बाद कांग्रेस में लौटे अभय मिश्रा, कहा आवेश में गलती कर बैठा था। तो अब ऐसी खबरों का तो खैर क्या ही जिक्र करें, अब तो ऐसी खबरें बिल्कुल आम हो गई हैं जब बीजेपी से नेता जो है छोड़ छोड़ करके वापसी जा रहे हैं, या बीजेपी छोड़ करके जो कांग्रेस छोड़ करके बीजेपी में गए थे सिंधिया के साथ में, वो भी पलटवार कर रहे हैं। तो बीजेपी के लिए संकेत तो ठीक नहीं है। और क्या इसी चीज को नरेंद्र मोदी समझ रहे हैं और इसीलिए वो अपना जो है फोटो लगवा रहे हैं, अपनी फोटो लगवा करके अपना जो है वो वाहवाही के जरिए जो है चुनाव को निकालना चाहते हैं। सवाल ये है। और अगर मोदी जी वो विश्वास नहीं कर पा रहे किसी नेता के ऊपर, तो सोचिए विधानसभा चुनाव में तो चुनाव जो है वो विधायकों का होता है। विधानसभा का चुनाव उतना बड़ा चुनाव नहीं होता है कि आप लोकसभा के तरीके से उसको लड़ें, लेकिन ये लोकसभा की तरीके से जो है वो बीजेपी इस चुनाव को लड़ रही है। लेकिन अगर इन चुनावों में बीजेपी की हार होती है तो फोटो नड्डा की लगेगी या मोदी की लगेगी? आप क्या सोचते हैं नीचे कमेंट बॉक्स में लिख करके जरूर बताइए। इस वीडियो को खूब शेयर कीजिए, लोगों तक पहुंचाइए और इसी तरह की तमाम खबरों के लिए online news india को सब्सक्राइब कीजिए। साथ में जो बेल आइकन है घंटी है उसको जरूर दबाइए, ताकि जैसे ही कोई खबर अपलोड करें उसकी नोटिफिकेशन सीधे सबसे पहले आपको मिल सके। और अगर ये वीडियो फेसबुक पर देख रहे हैं तो फेसबुक पर हमारे पेज को लाइक कीजिए, फॉलो कीजिए और इस खबर को शेयर कीजिए। धन्यवाद।